कि आप जानते हैं डीटीएच पर ई विद्या के साथ साथ यूट्यूब पर आप हमारे ये कार्यक्रम लाइव देख सकते हैं और इसके लिए आपको यूट्यूब पर सर्च करना है NCERT official या आप P M N C E R T P M E Vidya class ten पर भी आप हमारा ये कार्यक्रम देख सकते हैं। और इस कार्यक्रम के दौरान, सत्र के दौरान आप अगर कुछ प्रश्न पूछना चाहते हैं हमारे आज के विशेषज्ञ से तो आप लिख सकते हैं चैट बॉक्स में यूट्यूब पर। और इसके अलावा आप ईमेल और फ़ोन नंबर के ज़रिए भी अपनी जो क्वेरीज़ हैं, अपनी प्रतिक्रियाएं हैं, उनको हम तक पहुंचा सकते हैं। इसके लिए नंबर नोट कर लीजिए double eight double zero double four zero double five nine. और साथ ही साथ आप ईमेल के ज़रिए लिखें तो ईमेल एड्रेस है D T H dot class ten at the rate C I T dot N I C dot I N. इन माध्यमों से आप हमारे साथ जुड़िए और इस सेशन का, इस सत्र का हिस्सा बनिए। और शुचिपर्यावरणम्, क्योंकि ये भाषा, संस्कृत भाषा आज का विषय है और भाषा जब भी पढ़ाई जाती है तो भाषा सिखाने का भी उद्देश्य होता है और भाषा में जो विषय, जो टॉपिक चुने जाते हैं उनको भी, उनके बारे में भी बात की जाती है। तो कवि ने इस चैप्टर में, इस अध्याय में पर्यावरण के बारे में क्या कहने का प्रयास किया है, ये जानेंगे। तो सर, ये अध्याय क्या शिक्षा देता है, क्या बताता है पर्यावरण के बारे में?
जो महानगरों में आज प्रदूषण की जो स्थिति है और हमारा पर्यावरण प्रदूषित है, तो उससे कैसे जो है हम बच सकते हैं और उसकी वास्तविक एक स्थिति को जो है कवि ने यहाँ दर्शाने का प्रयास किया है।
जी। जी। जी, तो पर्यावरण किस तरह से संकट में है, पर्यावरण के सामने किस तरह से चुनौतियां हैं, ये हम सभी इस समय भी देख रहे हैं। देश के, भारत के तमाम हिस्सों में हीट वेव का प्रकोप भी रहा है, तो कहीं ना कहीं ये भी पर्यावरण का ही विषय है जो लोगों के सामने है। तो इन चुनौतियों से निपटने के लिए हमें वर्तमान पीढ़ी, आने वाली पीढ़ियों को शिक्षित और जागरूक करना बेहद ज़रूरी है। तो हर माध्यमों का इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो इस भाषा, संस्कृत भाषा के माध्यम से कवि ने कुछ समझाने का प्रयास किया है। आइए पढ़ते हैं आज का पाठ। जी
नमस्ते। मम प्रियांश छात्राः छात्रांश्च नमो नमः। दशमकक्षायाः सेमुषि इति संस्कृतपाठ्यपुस्तकस्य शिक्षणे भवतां भवतीनां च हार्दं स्वागतं व्यवहरामि। दशमकक्षायाः संस्कृतपाठ्यपुस्तकं सेमुषि भाग द्वितीयः एतस्य प्रथम पाठः शुचिपर्यावरणम् अद्य वयं पठामः। अयं पाठः आधुनिक संस्कृतकवेः हरिदत्त शर्मणः लसत् लतिका इति रचनासङ्ग्रहात् सङ्कलितोऽस्ति। अत्र कवि महानगराणां यन्त्राधिक्येन प्रवर्धित प्रदूषणोपरि चिन्तितमनाः दृश्यते। सः कथयति यत् इदं लोहचक्रं शरीरस्य मनश्च शोषकम् अस्ति, अस्मादेव वायुमण्डलं मलिनं भवति। कवि महानगरीयजीवनात् सुदूरं नदी निर्झरं वृक्षसमूहं लताकुञ्ज पक्षिकुलकलरवकुञ्जितं वनप्रदेशं प्रतिगमनाय अभिलषति। अद्य वयं प्रथमपाठस्य चतुरः श्लोकान् पठामः। यथा वयं सर्वे जानीमः, एषः पद्यात्मकपाठः। पद्यस्य एकः लयः भवति। तो प्रथमपाठस्य प्रथमश्लोकं वयं पठामः। दुर्वहमत्र जीवितं जातं प्रकृतिरेव शरणं शुचिपर्यावरणं शुचिपर्यावरणम्। महानगरमध्ये चलदनिशं कालाय सचक्रं मनः शोषयत् तनुः प्रेषयत् भ्रमति सदा वक्रं दुर्दान्ते दशनैरमुना स्यान्नेव जनग्रसनं शुचिपर्यावरणं शुचिपर्यावरणम्। कज्जलमलिनं धूमं मुञ्चत् शतशकटीयानं बाष्पयानमाला सन्धावति वितरन्ति ध्वानं यानानां पङ्क्तयोऽनन्ता कठिनं संसरणं शुचिपर्यावरणम् शुचिपर्यावरण। वायुमण्डलं भृशमदूषितं न हि निर्मलं जलं कुत्सितवस्तुमिश्रितं भक्ष्यं समलं धरातलं करणीयं वै अन्तर्जगति तु बहुशुद्धीकरणं शुचिपर्यावरणं शुचिपर्यावरणम्। कञ्चित् कालं नये मां स्मारन् नगरात् बहुदूरं प्रपश्यामि ग्रामान्ते निर्जरनदीपयपूरम् एकान्ते कान्तारे क्षणमपि मे स्यात् सञ्चरणं शुचिपर्यावरणं शुचिपर्यावरणम्।
बहुत सुंदर, बहुत सुंदर श्लोक और बहुत सुंदरता से सर ने इसको लय में छात्रों के समक्ष पढ़कर बताया और उम्मीद करते हैं कि छात्र भी इस तरह से जब पाठ करें तो संस्कृत में ही और इसको लय में ही पाठ करें।
हाँ हाँ।
इससे उनका जो संस्कृति के प्रति लगाव है, भाषा के प्रति लगाव है, वो भी बढ़ेगा और आनंद भी आएगा।
हम्म।
जी। आ, पहला प्रश्न मैं पूछना चाहूँगा, शुचि पर्यावरणम इत्यस्य कम अर्थः भवति?
यथा वयं सर्वे अत्र पठितवन्तः, पाठस्य नाम अपि शुचिपर्यावरणं, तथा प्रत्येकस्मिन् श्लोके स्थायी अन्तरः अस्ति शुचिपर्यावरणं। तो शुचिपर्यावरणम्, अत्र शुचिपर्यावरणम् इति समस्तपदमस्ति। समासः शुचि च तत् पर्यावरणं, शुचिपर्यावरणम् अत्र कर्मधारय समासः अस्ति। पदपरिचय यदि पश्यामः चेत् शुचिपर्यावरणं, शुचिपर्यावरणम् इत्युक्ते स्वच्छं वातावरणं। शुचि, शुचि अत्र स्वच्छं पवित्रं निर्मलम् इति एतस्य अर्थः भवति। शुचि इकारान्त नपुंसकलिङ्ग प्रथमा विभक्ति एकवचन मध्ये अस्ति। शुचि पर्यावरणम् अकारान्त नपुंसकलिङ्ग प्रथमा विभक्ति एकवचनं। तो पर्यावरणम् इत्युक्ते किं? पर्यावरणम् अकारान्त नपुंसकलिङ्ग प्रथमा विभक्ति एकवचन इत्यस्य पदमस्ति। अत्र परितः आसमन्तात् वर्णोति इति वातावरणं, परि आवरणं, यानी हम के, हम सबके चारों तरफ जो आवरण है वही पर्यावरण है। अत्र पर्यावरणम् अत्र यण संधि अस्ति। शुचि पर्यावरणम् अर्थात स्वच्छं वातावरणं, स्वच्छ वातावरण को ही शुचि पर्यावरण कहते हैं।
जी।
तो अग्रे वयं पठामः। प्रथमः पाठः, अत्र प्रथमश्लोकस्य भावान् वयम् इदानीं ज्ञास्यामः। तो यथा पूर्वं लयं वयं कृतवन्तः, एकवारं पुनः। दुर्वहम् अत्र जीवितं जातं प्रकृतिरेव शरणं शुचिपर्यावरणं महानगरमध्ये चलदनिशं कालायासचक्रं मनः शोषयत् तनुः प्रेषयत् भ्रमति सदा वक्रं दुर्दान्तैदस्नैरमुना स्यान्येव जग स्यान्येव जनग्रसनं शुचिपर्यावरणम्। एतस्य श्लोकस्य पदच्छेदं वयं पश्यामः। पदच्छेदं दुर्वहम् अत्र जीवितं जातं प्रकृति एव शरणं शुचिपर्यावरणम्। एतत् स्थायी अन्तरः अस्ति। तो महानगर मध्ये चलत् अनिशं कालायासचक्रं मनः शोषयत् तनुः पेशयत् भ्रमति सदा वक्रं दुर्दान्तहि दशनहि अमुना स्यात् न एव जनग्रसनम्। एतस्य श्लोकस्य अन्वयं वयं पश्यामः।
अत्र अत्र कुत्र? नगरेषु महानगरेषु जीवितं अस्माकं जीवनं दुर्वहं कष्टकरं जातम्। अत्र नगरेषु महानगरेषु अस्माकं जीवनं कष्टकरं जातम् अभवत्। अधुना प्रकृति एव शरणम् अस्ति। शुचि पर्यावरणं स्वच्छं वातावरणं प्रति गच्छामः। महानगरमध्ये अनिशं चलत् कालायासचक्रं मनः शोषयत् तनुः प्रेषयत् सदा वक्रं भवति। अमुना चक्रेण दुर्दान्तैः दशनैः जनग्रसनं न एव स्यात्। दुर्वहम् अत्र जीवितं जातं प्रकृतिरेव शरणम्। एतत् अस्माकं स्थायी अन्तरा अस्ति। एतस्य भाव भावं किम् अस्ति पश्यामः चेत् दुर्वहम् अत्र जीवितं जातम् इति वाक्ये क्रियापदरूपेण किं पदं पद प्रयुक्तं? दुर्वहम् अत्र जीवितं जातम् इति वाक्ये जातम् इति पदं क्रियापदरूपेण प्रयुक्तं। दुर्वहम् अर्थात् कष्टकरं, जातम् अर्थात् अभवत्, शुचि पर्यावरणम् अर्थात् स्वच्छं वातावरणं। तो किं कष्टकरम् अभवत्? जीवनं कष्टकरम् अभवत्। कस्य जीवनं कष्टकरम् अभवत्? अस्माकम् अर्थात् जनानां जीवनं कष्टकरम् अभवत्। जनानां जीवनं कीदृशम् अभवत्? जनानां जीवनं कष्टकरम् अभवत्। जनानां जीवनं कुत्र कष्टकरम् अभवत्? जनानां जीवनं महानगरेषु कष्टकरम् अभवत्। महानगरेषु किं कष्टकरम् अभवत्? महानगरेषु जीवनं कष्टकरम् अभवत्। तो
जी, तो ये तो हुआ पहले प्रश्न का उत्तर। दूसरा प्रश्न जो कवि से जुड़ा हुआ है, कवि है प्रकृतेः एव शरणं किमर्थं गन्तुम् इच्छति?
यथा भवन्तः पृष्टवन्तः, कविः प्रकृतेः शरणं किमर्थं गन्तुम् इच्छति? प्रकृतोः वनमस्ति, नदी अस्ति, पक्षिणां कलरवः अस्ति, स्वच्छं वातावरणम् अस्ति, शुद्धं जलम् अस्ति, शुद्धं वायुः अस्ति, शुद्धवायुः अस्ति। प्रकृतोः वाहनानां ध्वनिः, ये वाहनानि गच्छन्ति तेषां ध्वनिः नास्ति, प्रदूषितं वायुः नास्ति। अस्मात् कारणात् कवि प्रकृते एव प्रकृतिं प्रति गन्तुम् इच्छति।
जी, तो
अर्थात् अस्मात् कारणात् कवि अस्मान् सर्वान् प्रति प्रकृतिं प्रति गन्तुं कथयति।
जी।
यथा वयम् अत्र पश्यामः, महानगरेषु मनुष्यस्य जीवनं कष्टकरं जातम्। अतः मनुष्यस्य आश्रयस्थानं किम् अस्ति? महानगरेषु मनुष्यस्य जीवनं कष्टकरं जातम्, अतः मनुष्यस्य आश्रयस्थानं स्वच्छं पर्यावरणम् अस्ति। महानगरेषु जीवनं किमर्थं कष्टकरम् अभवत्? महानगरेषु।
प्रदूषितं वातावरणम् अस्ति, अतः अत्र जीवनं कष्टकरम् अभवत्। कविः प्रकृते एव शरणं किमर्थं गन्तुम् इच्छति? प्रकृतोः वनम् अस्ति, नदी अस्ति, पक्षिणां कलरवः अस्ति, स्वच्छं वातावरणम् अस्ति, शुद्धं जलम् अस्ति, वायुः अस्ति। प्रकृतोः वाहनानां ध्वनि प्रदूषितः वायुः च नास्ति। अस्मात् कारणात् कविः प्रकृतिं प्रति गन्तुम् इच्छति। अर्थात् अस्मात् कारणात् कवि अस्मान् सर्वान् प्रकृतिं प्रति गन्तुं कथयति।
जी। तो कवि ने प्रकृति के सानिध्य में जाने की बात क्यों की है? क्योंकि वहाँ पर प्रदूषण नहीं है, वहाँ पर दूषित हवा नहीं है, वहाँ पर दूषित जल नहीं है, वाहनों का शोर नहीं है, पक्षियों का कलरव है, ये सारी चीज़ें वहाँ पर मौजूद हैं।
बहुत सुंदर। हाँ हाँ, इसीलिए कवि प्रकृति के प्रति लोगों को जागृत कर रहा है।
जागृत कर रहा है और प्रकृति के सानिध्य में जाने की बात कर रहा है।
हम्म हम्म।
तो प्रकृति को अगर हम कम से कम नुकसान पहुंचाएँगे तो शहरों में हमारे आसपास का जो प्राकृतिक वातावरण है वो भी उसी तरह का स्वच्छ और सुंदर रह सकता है।
हाँ।
जल कम प्रदूषित हो सकता है नदी का, वा, वायु कम प्रदूषित हो सकती है शहर की। तो ये कहीं ना कहीं प्रकृति के साथ हमें सहजीवन के लिए प्रेरित करेगी।
हाँ, यही उद्देश्य इस पाठ को रखने का है, बच्चों में प्रकृति के प्रति जागरूकता उत्पन्न हो।
जी जी। तो कविः शुचिः पर्यावरणम् इत्यनेन अत्र कं संदेशं दातुम् इच्छति?
कवि शुचिपर्यावरणम् इत्यनेन अत्र सन्देशं दातुम् इच्छति यत् वृक्षारोपणं कर्तव्यं, सर्वत्र स्वच्छतायाः विषये अवधानं दातव्यम्, आवश्यकतां विना यानानि न चालनीयानि, तादृशस्य वस्तु वस्तुनः प्रयोगः न करणीयः येन वातावरणं दूषितं भवेत् इति। अभी हम देखते हैं आजकल कि शहरों में जो गाड़ियाँ चलती हैं, एक गाड़ी में एक व्यक्ति बैठा है, इतना सारा ट्रैफिक है, तो कम से कम वाहनों का उपयोग कैसे हो, हम पूल ड्राइविंग कैसे कर सकें और हम ज़्यादा से ज़्यादा वृक्ष कैसे लगाएं, वृक्षारोपणं कर्तव्यम। तो ये प्रकृति जो है शुचि पर्यावरण, शुद्ध पर्यावरण के लिए संदेश देना चाहता है कि ज़्यादा से ज़्यादा वृक्षारोपण करें और प्रकृति का और वातावरण का नुकसान न हो, ऐसा काम हम सब करें।
जी।
तो ऐसा ये
तो जो हमारी लाइफस्टाइल है, उस जीवन शैली है, उस जीवन शैली को इस तरह से अपनाएँ ताकि हम प्रकृति को कम से कम नुकसान पहुंचाएँ और प्रकृति से हम ज़्यादा से ज़्यादा लाभान्वित हो सकें।
बहुत सुंदर। हाँ।
जी।
स्वच्छं वातावरणम् इत्यनेन कवेः कः अभिप्रायः अस्ति? तो स्वच्छं वातावरणम् इत्यनेन कवेः अभिप्रायः अस्ति यत् वयं सर्वे अपि स्वच्छस्य वातावरणस्य निर्माणं कुर्मः, तेन वयं सर्वदा अपि स्वच्छे वातावरणे वासं कर्तुं शक्नुमः इति।
एतस्य श्लोकस्य अर्थः अस्ति, अत्र नगरेषु महानगरेषु प्रदूषितं जलकारणात् प्रदूषितवायुकारणात् च जीवनं कष्टकरं जातम् अस्ति। अधुना अधुना प्रकृतिः अर्थात् स्वच्छं वातावरणम् एव अस्माकं शरणम् अस्ति। अतः कविः इच्छति यत् वयं स्वच्छं वातावरणं प्रति गच्छामः, अर्थात् स्वच्छस्य वातावरणस्य निर्माणं कुर्मः इति। भाषार्थः, यहाँ नगर और महानगरों में प्रदूषित जल एवं वायु के कारण से जीवन कष्टकर कष्टकर अर्थात दुखदायी हो गया है, जिसके लिए प्रकृति अर्थात स्वच्छ वातावरण ही शरण है। अतः कवि चाहता है कि हम लोग स्वच्छ वातावरण की ओर चलें, अर्थात स्वच्छ वातावरण का निर्माण करें। अत्र द्वितीय श्लोकः अस्ति, कज्जलमलिनं धूमं मुञ्चति शतशकटीयानं वाष्पयानमाला सन्धावति वितरन्ते ध्वानं यानानां पङ्क्तयो हनन्ता कठिनं संसरणं शुचिपर्यावरणं शुचिपर्यावरणम्। एतस्य श्लोकस्य पदच्छेदं वयं पश्यामः। पदच्छेदः कज्जलमलिनं धूमं मुञ्चति शतशकटीयानं वाष्पयानमाला सन्धावति वितरन्ति ध्वानं यानानां पङ्क्तयः हि अनन्ताः कठिनं संसरणं। स अन्वयं पश्यामः। शतशकटीयानं कज्जलमलिनं धूमं मुञ्चति वाष्पयानमाला ध्वानं वितरन्ति सन्धावति यानानां हि अनन्ताः पङ्क्तयः सन्ति संसरणं कठिनम् अस्ति। एतस्य श्लोकस्य भावम् अवगच्छामः। कज्जलमलिनं धूमं मुञ्चति इत्यस्मिन् वाक्ये क्रियापदं किम् अस्ति? कज्जलमलिनं धूमं मुञ्चति इत्यस्मिन् वाक्ये मुञ्चति इति क्रियापदम् अस्ति। मुञ्चति इति क्रियापदस्य कः अर्थः? मुञ्चति इति पदस्य त्यजति इति अर्थः।
शतशकटियानम् इति पदस्य कः अर्थः? शतशकटियानम् इति पदस्य शताधिकानि यानानि इति अर्थः। शताधिकानि यानानि किं कं त्यज त्यजन्ति? शताधिकानि यानानि धूमं त्यजन्ति। शताधिकानि यानानि कीदृशं धूमं त्यजन्ति? शताधिकानि यानानि कज्जलम् इव मलिनं धूमं त्यजन्ति। कानि कज्जलम् इव मलिनं धूमं त्यजन्ति? यानानि कज्जलम् इव मलिनं धूमं त्यजन्ति। कति यानानि कज्जलम् इव मलिनं धूमं त्यजन्ति? शताधिकानि यानानि कज्जलम् इव मलिनं धूमं त्यजन्ति। वाष्पयानमाला अर्थात् रेलयानं। वितरन्ति इति पदस्य कः अर्थः अस्ति? वितरन्ति इति पदस्य वितरणं कुर्वन्ति, वितरणं कुर्वति इति अर्थः अस्ति। रेलयानानि किं कुर्वन्ति? रेलयानानि कोलाहलं कुर्वन्ति। कोलाहलं कुर्वन्ति रेलयानानि कुत्र गच्छन्ति? कोलाहलं कुर्वन्ति रेलयानानि गन्तव्यस्थानं गच्छन्ति। कोलाहलं कृत्वा रेलयानानि किं कुर्वन्ति? कोलाहलं कृत्वा रेलयानानि धावन्ति। कस्य प्रसारणं कृत्वा रेलयानानि धावन्ति? ध्वनेः प्रसारणं कृत्वा रेलयानानि धावन्ति। केषां पङ्क्तयः सन्ति? यानानां पङ्क्तयः सन्ति। यानानां कति पङ्क्तयः सन्ति? यानानाम् अनन्ताः पङ्क्तयः सन्ति। किं मनुष्याणां गमनं सुखकरम् अस्ति? न, मनुष्याणां गमनं क्लेशकरम् अस्ति। मनुष्याणां कुत्र गमनं क्लेशकरम् अस्ति? मनुष्याणां मार्गे गमनं क्लेशकरम् अस्ति। एतस्य श्लोकस्य अर्थं पश्यामः। शताधिकानि यानानि कज्जलम् इव मलिनं धूमं त्यजन्ति, रेलयानानि सम्यक् कोलाहलं कुर्वन्ति, धावन्ति सन्ति। यानानाम् अनन्ताः पतयः दृश्यमानाः सन्ति।
मनुष्याणां मार्गे विचरणं गमनं च क्लेशकरम् अस्ति। अतः स्वच्छं पर्यावरणम् इति गच्छामः। सौ से अधिक गाड़ियाँ काजल की तरह मलिन धुआं छोड़ती हैं। रेलगाड़ियाँ ऊंचे स्वर में आवाज़ करती हुई दौड़ती हैं। गाड़ियों की पंक्तियाँ बहुतायत में दिखाई देती हैं, जिससे मनुष्यों को मार्गों एवं राजमार्गों पर पैदल चलना कष्टकर हो गया है। अतः हम लोग स्वच्छ वातावरण, स्वच्छ पर्यावरण के प्रति चलें। तृतीयः श्लोकः। वायुमण्डलं भृशमदूषितं न हि निर्मलं जलं कुत्सितवस्तुमिश्रितं भक्ष्यं समलं धरातलं करणीयं बहिः अन्तर्जगति तु बहुशुद्धीकरणं शुचिपर्यावरणं शुचिपर्यावरणम्। एतस्य पदच्छेदं पश्यामः। वायुमण्डलं भृशं दूषितं न हि निर्मलं जलं कुत्सितवस्तुमिश्रितं भक्ष्यं समत समलं धरातलं करणीयं बहिः अन्तर्जगति तु बहु शुद्धिकरणम्। एतस्य अन्वयं पश्यामः। वायुमण्डलं भृशं दूषितम् अस्ति, न हि निर्मलं जलम् अस्ति, कुत्सित वस्तुमिश्रितं भक्ष्यम् अस्ति, समलं धरातलम् अस्ति, बहिः अन्तः जगति तु बहु शुद्धिकरणम् अस्ति। एतस्य भावा भावावबोधनं। वायुमण्डलं कीदृशम् अस्ति? वायुमण्डलं दूषितम् अभवत्। वायुमण्डलं कियत् दूषितम् अभवत्? वायुमण्डलम् अत्यन्तं दूषितम् अभवत्। जलं कीदृशम् अस्ति? जलं मलिनम् अस्ति। भोजनं कीदृशम् अस्ति? अभोज्यपदार्थैः मिश्रितं भोजनम् अस्ति। धरातलं कीदृशम् अस्ति? धरातलं मलिनम् अस्ति। शुद्धीकरणं कुत्र करणीयं? शुद्धीकरणं बहिः जगति करणीयं। किं बहिः जगति एव शुद्धीकरणं करणीयं? न, अन्तर्जगति अपि शुद्धीकरणं करणीयम्। एतस्य भावार्थः, एतद् वायुमण्डलम् अत्यन्तं दूषितं जातम् अस्ति। अधुना महानगरेषु स्वच्छं निर्मलं जलं तु न दृश्यते एव। रसायनादीनां मिश्रणेन भोज्यपदार्थाः अपि नष्टाः जाताः सन्ति। पुनश्च धरातले सर्वत्र मलिनता दृश्यते। अधुना अन्तःकरणस्य बहिर्जगत् जगतः च शुद्धीकरणस्य अत्यन्तम् आवश्यकता अस्ति। यह वायुमंडल अत्यंत प्रदूषित हो गया है। आजकल महानगरों में स्वच्छ एवं निर्मल जल नहीं दिखाई देता। रसायनों के मिश्रण के कारण खाने की चीज़ें भी मिश्रित एवं दूषित हो गई हैं और धरातल पर हर जगह मलिनता दिखाई पड़ता है। अतः अभी आंतरिक और बाह्य जगत का शुद्धिकरण अत्यंत आवश्यक है। तो इस प्रकार से एतस्मिन् पाठे बहुविध प्रकारेण कथं पर्यावरणस्य रक्षा करणीया, कथं जलस्य रक्षणं करणीयं, कथम् अस्माकं भोजनं दूषितं जातं तस्य रक्षणं करणीयम्, एवं प्रकारेण अस्माकं जीवने ये आवश्यक अंशाः सन्ति तेषां कथं वयं स्वकीय उन्नत जीवनार्थं वयम् उपयोगं कर्तुं शक्नुमः। तदर्थम् अस्माभिः बहु ध्यानेन वायुमण्डलस्य वातावरणस्य रक्षा रक्षणं करणीयम्।
जी, तो बहुत अच्छा पाठ है पर्यावरण पर्यावरण से जुड़ा हुआ, जिसमें कविता के माध्यम से कवि ने बहुत कुछ बताने का प्रयत्न किया है, लोगों को चेताने का प्रयत्न किया है। और आपने बहुत अच्छे से श्लोक भी पढ़ा, उसके अर्थ भी बताए, उसका पद छेद भी बताया। लेकिन एक प्रश्न मैं आपसे करना चाहूँगा चलते चलते, क्योंकि समय हमारे पास समाप्त हो रहा है, कि संक्षिप्त में बताएं कि छात्रों को संस्कृत विषय में रुचि पैदा हो, इसके लिए क्या करना चाहिए?
संस्कृत विषय में रुचि हो उसके लिए उसको विशेष कुछ नहीं करना है।
हम्म।
वो जो जिस प्रक्रिया से पढ़ रहा है उस प्रक्रिया से अभी हमारा NCERT के माध्यम से अगर विद्यार्थियों की दृष्टि से देखें तो हर पाठ यहाँ लाइव जाता है और बहुत अच्छे तरीके से सिखाया जाता है। इसके अलावा बहुत सारे अन्य भी साधन हैं, जैसे जो बहुत सारी संस्थाएं हैं जो 20 घंटे में संस्कृत बोलना सिखाएं, तो कोई भी नया व्यक्ति भी जाकर के वहाँ 20 घंटे में संस्कृत बोलना सीख सकता है।
जी। जी। जी।
और ये रुचि का विषय होता है, विषय कोई भी कठिन और सरल नहीं होता है, आपकी रुचि किस विषय में है।
जी जी। जी।
और संस्कृत हमारी सभी भाषाओं की जननी है, सब भाषाओं में जो है इसके शब्द जो हैं संस्कृत के अधिकाधिक हैं। तो हम अपनी भाषा अगर अच्छे से शुद्ध तरीके से जानते हैं तो संस्कृत तो हम जानते ही हैं।
जी। बिल्कुल, तो बहुत अच्छा लगा ये पाठ और उम्मीद करता हूँ कि दर्शकों को, छात्रों को, कक्षा दसवीं के संस्कृत के विद्यार्थियों को आज का ये पाठ शुचिपर्यावरणम् समझ में आया होगा और श्लोक को भी इसी लयबद्ध तरीके से वो कहने के अभ्यास में शामिल होंगे, कहने का अभ्यास करेंगे। जिस तरह से आपने कहा बहुत अच्छा लगा। और दर्शकों से अनुमति लूँ, इससे पहले मैं सभी से कहना चाहूँगा कि जिस तरह से पर्यावरण बदल रहा है, हम सभी को ये ध्यान देने की ज़रूरत है कि अब जब मौसम बरसात का आ रहा है तो वृक्षारोपण जहाँ भी खाली जगहें हैं वहाँ पर करें और ऐसे वृक्ष लगाएं जिनसे ऑक्सीजन की मात्रा ज़्यादा निकलती हो और जिनसे पर्यावरण को संरक्षण करने में मदद मिलती हो। सर, आप हमारे दर्शकों के साथ जुड़े, जानकारियाँ दी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
धन्यवाद आप।
डॉक्टर देवकी नंदन शर्मा हमारे साथ जुड़े थे, भाषा शिक्षा विभाग NCERT दिल्ली से, और आप सभी दर्शकों का भी धन्यवाद। और अब अनुमति चाहूँगा आप सभी से, लेकिन आप बने रहिए हमारे साथ। अगला विषय साइंस का होगा कक्षा दसवीं के लिए ही, जिसमें लाइट रिफ्लेक्शन और रिफ्लेक्शन सब्जेक्ट टॉपिक होगा। तो इस चैप्टर को पढ़ने के लिए आप लगातार हमारे साथ बने रहिए। दीजिए अनुमति, नमस्कार।